हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। अंग का छोटा होना, अंग में पतलापन होना, ढीलापन होना और साथ में टेढ़ापन होना, ये कुछ ऐसी कॉमन सी बातें हैं जो पुरुषों के अंग को लेकर के अक्सर सामने आती हैं। काफ़ी लोग हमसे इस बारे में पूछते हैं कि टेढ़ेपन को दूर करने के लिए क्या करें, पतलेपन को दूर करने के लिए क्या करें, छोटापन है उसको कैसे ठीक करें, ढीलापन है उसको कैसे ठीक करें। तो आज के इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको समझाना भी चाहूँगा, बताना भी चाहूँगा कि आप क्या करें। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और कोई भी पॉइंट मिस मत करिएगा। तो चलिए जानते हैं सबसे पहले कि अगर अंग में टेढ़ापन हो तो क्या करें। देखिए, अगर अंग में टेढ़ापन है तो दो बातों पे ये चीज़ निर्भर होती है। एक तो बचपन से आपका अंग टेढ़ा है या फिर बाद में आपके अंग में टेढ़ापन आया है, इस पे आपको ध्यान देना होगा। अगर बाद में आपके अंग में टेढ़ापन आया है तो आप अंग की एक्सरसाइज करके अंग के टेढ़ेपन को ठीक कर सकते हैं। उसमें आपकी मेडिकल कंडीशन और आपकी एज डिपेंड करती है। यानी कि अगर आपकी उम्र है, समझ लीजिए कि 20 से 25 साल की उम्र है आपकी, तो आप बिल्कुल स्वस्थ हैं, आपको कोई परेशानी नहीं है, कोई बीमारी नहीं है, तो आप पंप से एक्सरसाइज करके अपने अंग की जो टेढ़ापन है उसको ठीक कर सकते हैं। पंप आता है और पंप कई तरह के आते हैं, ऑटोमेटिक भी आता है, मैनुअल भी पंप आते हैं जिनसे अंग की एक्सरसाइज की जाती है। अब इस तरह से एक बात और देख लीजिए कि अगर आपकी उम्र 45 साल है, यानी कि एज ज़्यादा है और साथ ही साथ मेडिकल कंडीशन भी आपकी ठीक नहीं है, तो संभवतः ये हो सकता है कि उस उम्र में जाकर के, इस एज में जाकर के अंग का जो टेढ़ापन है वो जल्दी से ठीक ना हो, तो समय लग सकता है। एक्सरसाइज करें पंप से, तब भी मैं आपको पंप रिकमेंड करूंगा कि आप पंप से एक्सरसाइज करें, तेल से मालिश करें और कुछ खाने की दवाएं आती हैं उनका इस्तेमाल करें, तो आपके अंग का टेढ़ापन ठीक हो सकता है। तो अगर अंग में पतलापन है तो भी मैं कहूंगा कि आप तेल से मालिश करें, पंप से एक्सरसाइज करें तो पतलापन ठीक हो जाएगा। अगर आपके अंग में छोटापन है तब भी मैं आपसे ये कहूंगा कि आप पंप से एक्सरसाइज करें, तेल से मालिश करें तो आपके अंग की लंबाई बढ़ जाएगी। लेकिन मैं फिर कहना चाहता हूं कि हर व्यक्ति पे अलग-अलग तरह से जो वैक्यूम पंप है वो असर करता है और अलग-अलग तरह के परिणाम भी मिलते हैं। लेकिन एक ऐसा तरीका बताने जा रहा हूं जो आ, जो सबके ऊपर बराबर असर करता है, चाहे मेडिकल कंडीशन भी ठीक ना हो, चाहे एज भी ज़्यादा हो, तो भी आपको फ़ायदा पहुंचाता है। और वो है ये रीयूजेबल कॉन्डम, रॉकेट कॉन्डम। आप देख सकते हैं ये है रॉकेट कॉन्डम, जिसका आगे का हिस्सा ठोस है, सॉलिड है। यहाँ पर इसके अंदर एक ग्रिप बनी है, यहाँ से आप अपना अंग अंदर डाल सकते हैं। ऊपर नसों का डिज़ाइन है, यहाँ पर भी डिज़ाइन दिया गया है और एक वाइब्रेटर दिया गया है। अब ये क्यों डिज़ाइन बनाया है, क्यों नसों का डिज़ाइन बनाया है, ये तो जब आप वीडियो पूरी देखेंगे तब समझ पाएंगे। पहले ये जान लीजिए कि ये एक रीयूजेबल कॉन्डम है। जैसे कि कॉन्डम आप इस्तेमाल करते आ रहे हैं उसी तरह से ये भी कॉन्डम है। फर्क ये है कि इसको आप बार-बार धो करके कई बार ज़्यादा इस्तेमाल कर सकते हैं, जबकि उस कॉन्डम को सिर्फ आप कितनी बार, एक बार इस्तेमाल करते हैं और फेंक देते हैं। इसका नाम रॉकेट कॉन्डम है। रॉकेट कॉन्डम में आगे का हिस्सा ठोस होता है और ये जो नसें हैं ये इस तरह से बनाई गई हैं जैसे कि वास्तविक अंग के ऊपर नसें होती है, इस तरह का डिज़ाइन बनाया गया है। फिर ये जो डिज़ाइन दिया गया और ये वाइब्रेटर दिया गया है, जब वाइब्रेटर को ऑन करते हैं तो इसमें वाइब्रेशन होती है और ये हिस्सा आपके जो महिला पार्टनर है उसके क्लाइटोरिस वाले पार्ट को जाकर के टच करता है, जिससे उसको उत्तेजना होती है और चरम सुख का एहसास होता है। तो ये वाइब्रेटर और इसका डिज़ाइन का कमाल है। तो इस कॉन्डम से आपको तो फ़ायदा मिलता ही है, साथ ही साथ आपके पार्टनर को भी अच्छा आनंद आता है। अब यहाँ पर जो ये ग्रिप दी गई है, यहाँ से आपके अंडकोश बाहर निकल जाएंगे और यहाँ से अंग आपका अंदर चला जाएगा। जब आप इसको पहन लेंगे तो कुछ इस तरह से आपका अंग बिल्कुल स्टिफ हो जाएगा, सीधा हो जाएगा और आगे का हिस्सा आपके अंग से जुड़ जाएगा, जिससे आपके अंग की लंबाई बढ़ जाएगी, मोटाई बढ़ जाएगी, क्योंकि थिकनेस ज़्यादा है इसकी वजह से मोटाई बढ़ जाएगी और थिकनेस ज़्यादा होने की वजह से ये आपके अंग की संवेदनशीलता को कम कर देता है, जिससे आपकी टाइमिंग बढ़ जाती है। तो दोस्तों ये वो एक तरीका है जिसका नाम है रॉकेट कॉन्डम, जो आपको तुरंत फ़ायदा पहुंचाता है, टाइमिंग बढ़ाता है, अंग के टेढ़ेपन को भी ठीक करता है, अंग को मोटा भी करता है, लंबा भी करता है। तो यदि आप चाहते हैं कि भाई परमानेंट आपका सॉल्यूशन हो तो आप इसके साथ पंप से एक्सरसाइज करते रहें, तेल से मालिश करते रहें, तो आपको फ़ायदा मिलता रहेगा। और आप तुरंत के लिए चाहते हैं कि तुरंत मुझे लाभ मिल जाए तो आप ये रीयूजेबल कॉन्डम इस्तेमाल करें, जिसका नाम है रॉकेट कॉन्डम। तो गाइस अगर आप इस कॉन्डम के बारे में जानकारी चाहते हैं, इसको मंगाना चाहते हैं, तो आप दिए गए नंबर पर बात करें। तो ये थी हमारी आज की वीडियो, एक नई वीडियो के साथ फिर मिलेंगे, जब तक के लिए गुड बाय।